स्वागत है दोस्तों हमारे इस चैनल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम होगा कि केरला के तिरुवनंतपुरम डिस्ट्रिक्ट में इस थर्सडे को Zika virus के तेरह केस सामने आए थे। तो चलिए आज के वीडियो में ये जानते हैं कि Zika virus किस टाइप का वायरस है, इस वायरस का ट्रांसमिशन कैसे होता है और इस वायरस से बचने का क्या तरीका है। Zika एक dangerous virus है जो कि Flaviviridae virus family से आता है। Zika virus से होने वाले disease को Zika fever या Zika disease कहा जाता है। WHO के अनुसार Zika virus aedes mosquito के कारण होता है। aedes mosquito generally दिन के समय ही एक्टिव रहता है। dengue, chikungunya और yellow fever भी aedes mosquito के काटने से ही होता है। Zika virus सबसे पहले 1947 में Uganda में monkeys में पाया गया था, जिसके बाद इस वायरस को 1952 में मनुष्यों में देखा गया था। भारत में Zika virus का पहला local outbreak जनवरी 2017 में अहमदाबाद और दूसरा जुलाई 2017 में तमिलनाडु के कृष्णागिरी जिले में दर्ज किया गया था। चलिए सबसे पहले इस वायरस से होने वाली बीमारी के सिम्टम्स यानी कि लक्षण को जान लेते हैं। Zika virus की इंक्यूबेशन पीरियड यानी कि शरीर में जाने के बाद सिम्टम स्टार्ट होने की अवधि लगभग तीन से चौदह दिन के बीच की है और इस वायरस से इन्फेक्टेड अधिकांश लोगों में या तो कोई लक्षण नहीं होते हैं या फिर हल्के लक्षण होते हैं। आमतौर पर लक्षणों में फीवर, रैशेज, हेडेक, मसल्स और जॉइंट पेन शामिल है। यह लक्षण आमतौर पर दो से सात दिनों तक ही रहते हैं। Zika virus को खासकर एडल्ट और बच्चों में गुलियन बार सिंड्रोम, न्यूरोपैथी और माइलाइटिस को ट्रिगर करने के लिए भी जाना जाता है। यह वायरस डेवलपिंग फिटस और न्यू बॉर्न बेबी में कॉन्जेनिटल एबनॉर्मलिटीज और माइक्रोसेफाली करने के लिए भी जाना जाता है। आइए अब ये जानते हैं कि इस वायरस का ट्रांसमिशन कैसे होता है, यानी कि यह वायरस कैसे फैलता है। Zika virus dengue, malaria और chikungunya की तरह ही एडीज मच्छरों के काटने से फैलता है। अगर यह मच्छर किसी इन्फेक्टेड पर्सन को काट लेता है जिसके खून में वायरस मौजूद है, तो यह किसी अन्य व्यक्ति को काटकर वायरस को फैला सकता है। मच्छरों के अलावा unprotected sexual contact, infected blood से और इसके अलावा प्रेगनेंसी या डिलीवरी के दौरान मां से बच्चे में भी Zika virus फैलता है। वैसे तो Zika virus का अभी तक कोई ट्रीटमेंट या वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, पर आमतौर पर Zika का ट्रीटमेंट लक्षणों के विश्लेषण के आधार पर किया जाता है। इसका ट्रीटमेंट करने के लिए डॉक्टर्स खासतौर पर पेशेंट को अधिक आराम और तरल पदार्थ अधिक पीने की सलाह देते हैं, जिससे मरीज को जल्दी राहत मिल सके। चलिए अब ये जानते हैं कि इस वायरस से खुद को कैसे बचा सकते हैं। Zika virus को रोकने का सबसे अच्छा उपाय है मच्छरों की रोकथाम। Zika virus को फैलाने वाले मच्छर से बचने के लिए वही उपाय है जो आप dengue से बचने के लिए करते आए हैं, जैसे मॉस्किटो नेट का यूज़ करना, अपने आसपास कहीं पानी को ठहरने नहीं देना, आसपास की सफाई पर ध्यान देना, मच्छर वाले एरिया में पूरे कपड़े पहनना, मच्छरों को मारने वाली चीज़ों का इस्तेमाल और खून को जांचे बिना शरीर में न चढ़वाना।
आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।